आज हम लोग एक बहुत ही क्रोनिक बीमारी lichen planus pigmentosus के बारे में लेज़र की यूटिलिटी मतलब लेज़र का उपयोग क्या है उसके बारे में बात करेंगे। जो lichen planus pigmentosus बीमारी है उसके बारे में हमने डिटेल में बात किया है, उस वीडियो का लिंक कमेंट में मैं डाल ऐड कर दूंगा। आज हम लोग केवल लेज़र के बारे में बात करेंगे। तो lichen planus pigmentosus जो बीमारी है वो बहुत ही क्रोनिक बीमारी है, मतलब कि लंबे समय तक चलने वाली बीमारी है और इससे पीड़ित मरीज़ अक्सर बहुत ही ज़्यादा दुखी और फ्रस्ट्रेटेड होते हैं कि सालों से इलाज करवा रहे हैं लेकिन कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है, या फिर 10 परसेंट पाँच परसेंट बेनिफिट मिला है और इसका क्या मतलब और भी क्या इलाज है, क्या दवाइयाँ, अक्सर इसके बारे में मेरे पास क्वेरीज आती रहती हैं। इवन सामने लोग क्वेरी करते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू भी क्वेरी करते रहते हैं इसके बारे में। तो इसमें एक चीज़ बहुत ही अच्छे से समझ लेने वाली बात होगी कि अभी जितनी भी आज की तारीख में, मतलब आज जो 2023 समय चल रहा है, उस तारीख में जितनी भी lichen planus pigmentosus की दवाइयाँ या इलाज की पद्धति जो भी उपलब्ध है वो काफ़ी ज़्यादा समय लेकर के ही ठीक करती है। मतलब आप ये चाहें हैं कि एक महीने, दो महीने या तीन महीने में आपकी बीमारी आपका पीछा छोड़ देगी, तो ये बिल्कुल भी गलत सोच है। अभी के तारीख में जो भी दवाइयाँ उपलब्ध हैं वो आपका छः महीना, साल भर या डेढ़ साल या दो साल तक का भी समय ले लेती हैं। तो इसीलिए इस बीमारी के इलाज में जब भी हम लोग बात करते हैं मरीज से, तो पहली चीज़ दवाई से पहले जो हमारा पहला कथन होता है कि इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा धैर्य रखना होगा और अपने एक भी किसी भी MD स्किन डॉक्टर से जुड़ जाना होगा। डॉक्टर जैसा भी बोलता जाए उसको आपको फॉलो करते जाना है। और यदि जो भी मरीज इसमें डॉक्टर के साथ जुड़ करके बिल्कुल भरोसा रख करके इलाज करवाए हैं, उनको एक समय के बाद निश्चय ही सफलता मिली है। तो अपने डॉक्टर किसी भी MD, अब इसमें ये ध्यान रखें कि किसी भी क्वैक जो झोला छाप डॉक्टर भी अपने देश में डॉक्टर बोले जाते हैं, तो उनसे नहीं जुड़ना है आपको। आपको किसी MD स्किन के डॉक्टर से जुड़ना है और उससे बिल्कुल उसके ऊपर छोड़ देना है भरोसे के साथ में कि वो आपको ठीक करके ही रहेगा। इसमें इसके इलाज में अभी तमाम तरह की खाने वाली दवाइयाँ उपलब्ध हैं, तमाम तरह की लगाने वाली दवाइयाँ उपलब्ध हैं। इन सभी दवाइयों के बारे में हमने डिटेल में बात किया है। आज हम लोग लेज़र के बारे में बात करेंगे। तो जो इस बीमारी के इलाज में लेज़र उपलब्ध है उस लेज़र का नाम होता है ND YAG laser, neodymium yttrium aluminium garnet laser, इसका पूरा नाम ये है।
तो ये जो लेज़र है ये दो फ्रीक्वेंसी में अभी उपलब्ध है, 532 और 1064 के फ्रीक्वेंसी में उपलब्ध है। तो ये जो लेज़र जो लेज़र थेरेपी है, ये लेज़र थेरेपी हमारे इंडियन स्किन में थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल रोल प्ले करती है। कंट्रोवर्शियल मतलब कि कुछ मरीजों में इसका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स है, कुछ मरीजों में एवरेज रिस्पॉन्स है, कुछ मरीजों में बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं है और कुछ मरीजों में इसका नकारात्मक असर भी देखा गया है। तो नकारात्मक जो असर है उसके कई रूप हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो जो लेज़र थेरेपी इसके लिए यूज़ की जाती है, तो पहले तो लेज़र थेरेपी से घबराना नहीं है कि जब भी हम लोग बात करते हैं कि कुछ मरीजों में नकारात्मक असर आता है तो काफ़ी मरीज़ घबरा जाते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा केस और बिगड़ जाए। तो थोड़ा तो रिस्क है, लेकिन हमें कभी-कभी रिस्क लेने पड़ेंगे और ऐसे रिस्क जिसमें हमें बेनिफिट मतलब कि सुधार होने की उम्मीद ज़्यादा है तो उस रिस्क को हम लोग ले सकते हैं, स्पेशली जब आपका डॉक्टर सलाह दे रहा है। तो जो लेज़र थेरेपी इसमें की जाती है उस लेज़र से आपको बहुत ही हल्का फुल्का दर्द होता है। इसके जो सेशन होते हैं वो प्लान करने पड़ते हैं महीने महीने के गैप पे, ज़रूरत पड़ने पे दो हफ्ते के गैप पर भी लेज़र थेरेपी दी जाएगी। तो लेज़र थेरेपी जो होती है साधारणतः उससे बहुत ही थोड़ा बहुत दर्द होता है, बहुत ही हल्का माइल्ड पेन होता है, जो कि अधिकांश मरीज बिना किसी एनेस्थीसिया के, बिना किसी सुन्न की दवाई के ही टॉलरेट कर लेते हैं आसानी से, या फिर कुछ बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव मरीज हैं तो उनके लिए सुन्न करने वाली क्रीम्स उपलब्ध हैं, उन क्रीम्स को लगा करके फिर ये प्रोसीजर कर दिया जाता है। तो अधिकांश मरीजों में बहुत ही आसानी से ये लेज़र कर दिया जाता है और लेज़र करने के बाद मरीज को ये ध्यान देना रहता है कि सात दिनों तक वो बिल्कुल ही धूप में ना जाए, कोशिश करे कि धूप में बिल्कुल ना निकले। यदि कुछ इमरजेंसी या ज़रूरी काम पड़ गया तो सनस्क्रीन का उपयोग करना, स्कार्फ से या टोपी, हैट, छाता इनसे ढकना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि लेज़र के बाद स्किन थोड़े दिनों के लिए सेंसिटिव हो जाती है। विशेष करके जो हमारी इंडियन स्किन है, जो हिंदुस्तान के लोगों की स्किन है, उसे बोला जाता है टाइप थ्री या टाइप फोर स्किन। तो टाइप थ्री या टाइप फोर स्किन की टैनिंग की टेंडेंसी होती है, मतलब कि रोशनी ज़्यादा पड़ी आपकी स्किन तो हमारी स्किन बहुत ही जल्दी रंग बनाती है, तेज़ी से रंग बनाती है। और जब लेज़र करा तो लेज़र के बाद स्किन और ज़्यादा सेंसिटिव हो गई, तो उस उस स्किन की और ज़्यादा टेंडेंसी है रंग बनाने की, मतलब और ज़्यादा क्षमता हो जाती है काला रंग बनाने की। तो एक पहले से ही आपकी हमारी हिंदुस्तानी स्किन टैनिंग की टेंडेंसी रखती थी, लेज़र के बाद ये जो क्षमता है और बढ़ जाती है। तो इसीलिए हमारे इसीलिए डॉक्टर ये बार बार आपका जोर देता है कि लेज़र के बाद सात से दस दिन या फिर दो हफ्ते तक तो एकदम ही धूप में ना निकलें, परहेज करें, सनस्क्रीन का टाइमली हर तीन घंटे चार घंटे पे उसका रिपीटेड उपयोग करें, बार बार उपयोग करें, जिससे कि किसी भी तरह के नकारात्मक असर से हम लोग बच सकते हैं। कुछ मरीजों में ज़्यादा फियर होता है नकारात्मक असर का, तो उन मरीजों में हमारी ये कोशिश रहती है कि जो लेज़र की ऊर्जा है, जो लेज़र की एनर्जी है, उसके पावर को हम कम कर दें। लेकिन जब भी हम पावर को कम करेंगे तो उसी अनुपात में फ़ायदा भी कम आने के चांसेस रहेंगे, मतलब कि आपको बेनिफिट भी उसी अनुपात में कम होगा। तो ये चीज़ ध्यान देना है कि रिस्क यदि थोड़ा ज़्यादा होगा तो जल्दी और, और अच्छे से भी ठीक होने की चांसेस रहेंगे। दूसरी एक जो रिस्क हमने अभी बात किया था कि कुछ मरीजों में लेज़र की वजह से सुधार देखा जाता है, अच्छा भी सुधार देखा जाता है, लेकिन एक पैटर्न होता है मॉटल्ड डिसपिगमेंटेशन, मतलब कि जैसे आपका ये स्किन पूरी काली पड़ गई थी फेस की, कुछ लोगों की गर्दन की भी हो जाती है, तो जब हमने लेज़र जो किरणें डालते हैं तो वो बीम की तरह, मतलब जैसे एक सेंटीमीटर एरिया कवर किया, फिर उसके बगल को कवर किया, फिर उसके बगल को कवर किया, तो ऐसे आधा से एक सेंटीमीटर का रेज निकलती हैं। जैसे एक बार में पूरे फेस की रेज नहीं निकलेगी, जैसे शॉर्ट्स निकलेंगे, ऐसे एक एक सेंटीमीटर या आधा सेंटीमीटर की रोशनी निकलेगी जो स्किन से जाके टकराएगी। तो इसकी वजह से कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि जैसे स्किन साफ हुई लेकिन, अ, चित्ती चित्ता करके जैसे, जैसे ब्लैक थोड़ा सा रह गया, फिर साफ हुआ, मतलब मॉटल्ड, स्पेसिफिक जो टर्म यूज किया जाता है मॉटल्ड टर्म यूज किया जाता है। जैसे साफ किया स्किन को, थोड़ा सा हल्का सा काला बीच में रह गया, फिर इधर साफ हो गया, तो थोड़ा सा उतना सुंदर रिजल्ट कुछ मरीजों में नहीं आता है, कुछ में बिल्कुल क्लीन आएगा, मतलब पूरा ही साफ होगा, कुछ में साफ होगा लेकिन बीच-बीच में एरियाज होते हैं जहाँ पे ब्लैकिश लाइन या स्ट्रिक्स छूट जाती हैं, तो उससे मॉटलिंग मतलब कि डॉट डॉट पैटर्न में थोड़ा दिखता है। तो ऐसे, ऐसे कंडीशन में भी बहुत घबराने की बात नहीं होती है। उस कंडीशन में जब नेक्स्ट सेशन किया जाता है तो डॉक्टर उन ब्लैक एरियाज को टारगेट करता है जो छूट गए थे, तो काफ़ी मरीजों में सफलतापूर्वक उस एरियाज को भी कवर कर लिया जाता है। और कुछ मरीजों में लेज़र के, अ, कई सेशन, छः सेशन, आठ सेशन के बाद भी कुछ मरीजों में देखा गया है कि, अ, दस परसेंट, बीस परसेंट ही सुधार आता है।
और जो लेज़र थेरेपी की जाती है वो स्टेबल मरीज में ही की जा सकती है। मतलब कि आपकी बीमारी बढ़ना रुक गई है, अब बीमारी बीमारी बढ़ नहीं रही है, जितनी भी प्रकार की दवाइयाँ इस्तेमाल की जा सकती थी वो सारी दवाइयाँ इस्तेमाल की कर ली गई और आपके केस में इम्प्रूवमेंट नहीं है, तो उन्हीं केस में ही लेज़र अंतिम विकल्प के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। पहले आपकी चिकित्सक की हमेशा ये कोशिश रहेगी कि खाने वाली दवाइयाँ और लगाने वाली दवाइयाँ इनके थ्रू सुधार लाया जाए। कोशिश हो ये हो कि पूरा सुधार हो, पूरा सुधार ना हो पाए तो आधा सुधार हो, पचहत्तर परसेंट सुधार हो, लेकिन कोशिश यही रहेगी शुरुआती छः महीने साल भर में कि दवाइयों से ही कवर किया जाए। बाद के केसेस में ही ये कोशिश रहती है कि लेज़र से या फिर केमिकल पील एक टेक्निक होती है, या फिर इन दोनों को कॉम्बिनेशन से आपके केस में सुधार लाया जाए। तो जब भी आपका डॉक्टर लेज़र थेरेपी का एडवाइस दे तो घबराएं ना, डॉक्टर आपका अच्छा ही करना चाहेगा, तो उसको नियम को फॉलो करें और उम्मीद है कि आप सभी लोगों की बीमारी अंततः ठीक होगी। Thank you.